गुड मॉर्निंग और साइंस के सारे क्वेश्चंस को मैंने देखा, लगभग 25 सालों में जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस आए हुए हैं, उसको मैंने देखा, उसको एनालाइज किया और उस एनालिसिस के लिए ये बुक काफ़ी मुझे फ़ायदेमंद लगी। ये मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि इस बुक को ही लेना है, लेकिन हाँ मैंने यहीं से देखा, क्योंकि 25 साल के सारे प्रश्न जो है ना, उसने कंपाइल करके मुझे यहाँ पे दे दिया था तो इस हिसाब से मुझे इसका बेनिफिट मिल गया यहाँ पर। तो मैंने जब पूरा प्रश्नों को देखा और स्टडी किया तो ये देखा कि ज़्यादातर प्रश्न जो आ रहे हैं ना, वो नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस से आ रहे हैं, जो नौवीं और दसवीं के। वो नौवीं और दसवीं कौन से? वो नौवीं और दसवीं पुराने वाला, ओल्ड एन देखिए क्या है ना कि एक ही चीज़ को मैं बार बार रिपीट करता हूँ, वापस से बता देता हूँ कि पहले जो साइंस था ना, वो एकदम सिस्टमेटिक दिया हुआ था स्कूल में पढ़ने के लिए। फिर इसके बाद नाइन्थ और टेंथ का साइंस मिला करके साइंस का क्वेश्चंस बनता था एग्ज़ाम के लिए। तो फिर इसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि नाइन्थ को टोटली एक्सक्लूड कर दिया गया और सिर्फ टेंथ से क्वेश्चन बनने लग गया। टेंथ में से भी चैप्टर्स को हटाते गए, लोग हटाते गए, बहुत कम चैप्टर्स रह गए टेंथ क्लास में भी और वहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो टेंथ जो अब जो टेंथ की पढ़ाई हो रही है या अब जो नाइन्थ की पढ़ाई हो रही है, उसमें काफ़ी सिलेबस कट कर दिया गया है। उस कटिंग सिलेबस से एग्ज़ाम जब होता है, उस कटिंग सिलेबस के एग्ज़ाम से बच्चे तो एग्ज़ाम में खूब अच्छा नंबर ले आते हैं, लेकिन फिर उनका बेनिफिट नहीं होता। तो मैंने जितने अच्छे स्कूल्स का दौरा किया, उसमें मैंने देखा कि बच्चों को जो है ना, नाइन्थ और टेंथ की बुक तो चलिए एन बेस्ड जो भी है वो बता देते हैं, लेकिन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के नाम पे उनको एन का ओल्ड सिलेबस भी करा देते हैं बहुत आराम से। तो ये सभी अच्छे स्कूल्स करते हैं। दुर्भाग्य से हमारे तरफ के जो स्कूल्स हैं और जो संस्थान हैं, उनका ये कहना है कि जो काट के हटा दिया तो फिर उधर क्या दिमाग लगाना, ठीक है। लेकिन जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें नाइन्थ और टेंथ का जो कटिंग सिलेबस है, जो हटा दिया गया है, उससे खूब सारे प्रश्न आए हैं। मैं लगातार दो दिन से यही स्टडी कर रहा था, लगातार ही मैंने स्टडी किया, इसको लेकर के काफ़ी अपने आप को एक्सक्लूड कर दिया था, यानी टोटली एक ही कमरे में बंद कर दिया था खुद को और वहीं पे मैंने लगातार स्टडी किया। ये कमरा बगल में देख रहे होंगे जिसमें कि मैं दो दिन से लगभग लगभग जो है काफ़ी समय से बंद था। ये अलग इशू है, इसमें नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो उस स्टडी के बाद मुझे ये मालूम पड़ा कि नाइन्थ और टेंथ का या तो बुक पढ़ लिया जाए, नहीं तो मैंने किताब ढूंढी, किताब ढूंढी क्या नाम है उस किताब का, बुक ढूंढी मैंने क्राउन का। क्राउन के बुक में ना नाइन्थ और टेंथ का जो इंक्लूडेड और एक्सक्लूडेड पूरा जो चैप्टर्स है उसका जिस्ट दिया हुआ है। मैंने लाइन बाय लाइन उसको पढ़ी तो मैंने देखा कि लगभग पूरा ही उसमें ढंग से दिया हुआ है। तो अगर इतनी मुश्किल से पचास पेज होगा, पचास पेज है ना, उसमें जो है ना दोनों ही चीज़ है, फैक्ट भी है, कॉन्सेप्ट भी है। तो फैक्ट और कॉन्सेप्ट को दोनों को, कॉन्सेप्ट मैं बता दूँगा अच्छे से और फैक्ट सबको खुद ही रटना होगा। कॉन्सेप्ट मैं बताऊँगा, फैक्ट रटना होगा। तो वहाँ से बच्चे जो है ना आराम से पूरा सिलेबस ढंग से कर सकते हैं, कोई गैप नहीं, कोई छुट्टी नहीं। मैं सब लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा हमेशा क्लासरूम में आएँ और स्टडी करें और सिर्फ टीचर से नहीं पढ़ने की सोचें, एक दूसरे को पढ़ाएँ। हर किसी का कोई ना कोई सब्जेक्ट अच्छा है, किसी का हिस्ट्री बहुत अच्छा है, किसी का साइंस बहुत अच्छा है, किसी का मैथमेटिक्स ठीक ठाक है, किसी का रीजनिंग ठीक ठाक है। और जहाँ पर भी कमी होती है तो मैं उसको दूर करने की कोशिश करता हूँ, जहाँ तक हो सके मैं पूरी कोशिश करूँगा और दूर हो जाएगा। अरे भाई, मेरे अकेले से सोलो, मेरी बदौलत जो है बहुत सारे बच्चे निकले हैं और अच्छी अच्छी जॉब में गए हैं। पहले पूरी टीम थी साथ में, फिर कोई ना कोई कारण से लोग छोड़ते चले गए और फिर मैं अकेला रह गया। फिर मैं अकेला छोड़ के नहीं गया और ऐसे लोगों की भी जॉब लगी जिसको उम्मीद ही नहीं थी कि उसको जॉब हो जाएगी और वो लोग भी जॉब में गए। एक बार जैसे जॉब लगती है ना तो सारा कॉन्सेप्ट सब कुछ एकदम क्लियर हो जाता है। तो जो, जो लोग जॉब में हैं तो अभी कुछ लोगों से हमने बात भी कराई थी वहाँ पर, तो और लोग भी इसी तरह से मैं सबको फेस टू फेस लेकर के आऊँगा ताकि उनके अनुभव से लोग सीखें। दूसरी बात क्या है ना कि मैं कुछ किताबें लेके आया हूँ, मैं उसको दिखाऊँगा। एक बुक है, ये रही बुक, ठीक है। इस तरह की छः बुक, उससे ज़्यादा ही बुक, लगभग दस किताबें छः महीने में पढ़नी होती थी। इंजीनियर हूँ मैं और इस तरह की देखिए ये एक सेमेस्टर की किताबें हैं, ये एक सेमेस्टर की पूरी किताबें नहीं हैं, है ना, एक दो तीन चार पाँच, इसमें से चार किताबें मिस है, ठीक है। ये छः महीने में इन किताबों को पढ़ के तब इनका एग्ज़ाम देना होता था, जो कि काफ़ी अच्छा पेपर होता था और इसमें किसी किस्म की चीटिंग या किसी चीज़ की गुंजाइश नहीं होती थी। फिर भी हम लोग उसमें पास करते थे ना, बहुत अच्छे नंबरों से पास करते थे। मैं तो डिस्टिंक्शन के साथ निकला हूँ, एक special quality honours gold medalist, और मेरा तो बैकग्राउंड भी साइंस ही रहा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। साइंस और आर्ट्स कोई भी बैकग्राउंड हो, मैंने तो आर्ट्स बाद में पढ़ी वो एग्जामिनेशन के लिए, इससे कोई नहीं फ़र्क पड़ता कि आपका बैकग्राउंड क्या है या किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क ये पड़ता है कि कोई चीज़ में को आप कितना टाइम देते हैं। अगर मुझे अगर संगीत सीखना हो ना, मैंने अभी तक कोई संगीत नहीं सीखा है, तो मैं छः महीना पूरा संगीत को ही समर्पित कर दूँगा और संगीत अच्छा सीख जाऊँगा, संगीतकार बन जाऊँगा, क्योंकि मैंने अपनी इतनी एबिलिटी जो है ना वो डेवलप कर रखी है। दूसरी बात मैं बता दूँ कि इंजीनियरिंग कॉलेज में जैसे इतने भारी भरकम किताबें हैं, थोड़ा थक जाता हूँ किताबों को पढ़ने में नहीं, उठाने में, तो मुझे तो और भी किताब इत, इतनी बुक्स हो जाती थी छोट है ना, यहाँ दिखे दिखूँगा नहीं मैं। तो टीचर्स जो थे ना इतना नहीं पढ़ा पाते थे, कैसे पढ़ाते, क्लासेस तो लेते थे लिमिटेड लिमिटेड टॉपिक्स बता दी, फिर हम लोग अच्छे नंबरों से पास कैसे करते थे? तो अच्छे नंबरों से पास ऐसे करते थे कि एक दूसरे को पढ़ाने का रिवाज था। यानी कोई व्यक्ति आया और जैसे कि संदीप जाखड़ आया, उसने मुझे पढ़ाया, फिर कुछ कॉन्सेप्ट्स के लिए जैसे जैसे जो कोई और व्यक्ति है उसको मैंने पकड़ा, मैंने किसी और को पढ़ाया। तो हम लोग हॉस्टल में एट ए टाइम सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ज़्यादा चार सौ छात्र जो है ना एट ए टाइम हॉस्टल में रहते थे, चार सौ लड़के। चार सौ में हमने आराम से भी मे, मेरी तो सभी से दोस्ती थी तो, लेकिन उसमें भी एग्ज़ाम के टाइम से बहुत पहले बीस तीस लोगों को मैं छाँट लेता था और वैसे ही सब लोग करते थे। तो क्या है ना कि जैसे चैप्टर्स हैं, कितने चैप्टर्स होंगे, जैसे डाटाबेस की बुक है, ठीक है, ये बुक है, एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ मैं। तो इसमें जैसे कि चैप्टर्स हो गए, कितने चैप्टर्स हो गए, जैसे आठ, नौ, दस, है ना, बारह, सत्रह, सत्रह, अट्ठाईस, उनतीस। तो देखिए इसमें क्या टोटल जैसे कि ट्वेंटी नाइन चैप्टर्स हैं, उनतीस चैप्टर हैं। तो हम क्या करते थे, जैसे दस लोग हैं, तीन तीन यूनिट बांट लेते थे, तीन तीन यूनिट हर छात्र जो है वो तैयार कर लेता था। फिर हम लोग इकट्ठे होते थे और एक दूसरे को पढ़ाते थे। तो उसमें रात और दिन हम लोग साथ रहते थे। ये मेरा एडवांटेज था कि हम लोग हॉस्टल में हमेशा एक ही साथ रहते थे और ये बहुत बड़ा एडवांटेज था। तो हम लोग ना काफ़ी वक्त एक दूसरे के साथ जब गुजारते थे और सर पे एकदम एग्ज़ाम पड़ा रहता था, और एग्ज़ाम भी ऐसा कि सब लोग अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के आए हुए हैं इंजीनियरिंग करने के लिए ही, अब इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है, कोई और ऑप्शन ही नहीं, कोई रास्ता ही नहीं छूटा हुआ। अब खाना तो मेस में मिल रहा है, सब कुछ अवेलेबल है, लेकिन हम लोग को क्या है, सिर्फ पढ़ाई पे ही ध्यान देना होता था, क्योंकि अगर अच्छा नहीं परफॉर्म करेंगे, कंपटीशन था ना आसपास सभी लोगों के साथ, भाई प्लेसमेंट भी लेना है, सारा कुछ करना है। तो हम लोग दिन रात उसमें लगे रहते थे और दिन रात उसमें ना बिल्कुल लग जाते थे, एकदम बहुत भयानक तरीके से वो स्टडी होती थी। और वो स्टडी हमेशा काम देती है, आज भी काम देती है। जैसे मैं बहुत सारी क्लासेस लेता हूँ, ठीक है, ये मैं चाहता हूँ कि मेरा जो अनुभव है, मेरी जो क्लासेस है, वो आम लोगों के पास चला जाए, सभी के पास जाए। तो वो जो मैं क्लासेस लेता हूँ तो मुझे कभी भी इतना हार्ड नहीं लगता, कोई समस्या मुझे नहीं लगती, क्योंकि उस समय मैंने इतना ज़्यादा अपने आप को घोटा के अपने आप को अपडेट कर रखा है कि अब मुझे समस्या नहीं आती। अब देखिए कई सारे लोग जो है ना प्रश्न करते हैं और बोलते भी हैं इतनी किताबों में से कितनी बातें याद रहती है? इतनी किताबें तो नहीं है, ऐसे ऐसी अड़तालीस किताबें पढ़नी होती है और इससे भी मोटी, और उसका लैब भी करना होता है, सिर्फ उतने से काम नहीं चलता। तो देखिए, जहाँ पे जो काम में आता है ना, वो तो काम में आ जाता है, बाकी सब कम सबकॉन्शियस माइंड में दबा रह जाता है। जो कभी भी कोई समस्या देखी तो वहाँ पे सॉल्यूशन हुआ। रोज़ हम ऐसे सवालों को लेते हैं जो सवाल हमने कभी न देखा न सुना, लेकिन वो सॉल्व कर देता हूँ मैं, क्योंकि मैंने काफ़ी कुछ इससे पहले स्टडी कर रखा है। और डेली डेली मतलब ये मान के रखिए सोलह से सत्रह घंटे अगर आज मैं फ्री हूँ तो आज मेरा कंप्लीट टाइम जाएगा सिर्फ स्टडी के लिए। तो मैं सारे छात्रों को ही बोलना चाहूँगा कि स्टडी जो है ना, वो एकदम मन लगने का विषय है। और घर में अगर पढ़ाई का माहौल नहीं है तो आप इंस्टीट्यूशन में आ जाइए। इंस्टीट्यूशन आप ही का है, इंस्टीट्यूशन मेरा थोड़ी है, किसी का निजी नहीं होता है। इंस्टीट्यूशन जो भी है सार्वजनिक है, वो समाज को समर्पित है। वहाँ से जितने लोगों का रिजल्ट होगा उतना जो है इंस्टीट्यूशन का नाम होगा और उतनी ज़्यादा जो है उस जगह की डेवलपमेंट होगी। सब लोगों को क्या है जो एकदम टाइम से टाइम से बिफोर भी इंस्टीट्यूशन पे आना चाहिए। दूसरा कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ और एक अच्छे व्यक्ति भी मिले हैं जिन्होंने फिर अच्छा खासा लैंड एरिया देने के लिए बोला है, खुद आगे बढ़ के भी, उनके ही बच्चे हैं, सब पढ़ना चाहते हैं। तो वो जो लंबा चौड़ा लैंड एरिया जो मिलेगा हमें, उस लैंड एरिया में मैं कोशिश करूँगा कि सारी चीज़ों की व्यवस्था हो, जिससे कि आराम से जो स्टूडेंट आए ना, उसको पूरी प्राइवेसी भी हो और पूरा नेचर के बीच रह के वो अच्छा से स्टडी कर पाए। देखिए, एक पूरी यूनिवर्सिटी है, जे ई सी आर सी यूनिवर्सिटी, जिससे जिसको हमने 2012 से लेके बनाना शुरू किया था और वो काफ़ी डेवलप कर गई। वहाँ से काफ़ी प्लेसमेंट है, बहुत सारा चीज़ है वहाँ पर, उसको हमने ही बनाया था। देखिए, ये जो हाथें हैं और ये ब्रेन है, उन्हीं के सहयोग से, और ये अपना क्षेत्र है जहाँ मैं काम कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या मैं कुछ नहीं बना सकता, ये हमेशा मेरे मन में कचोटता रहता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और शायद मैं ही सोसाइटी को सही से अपनी बातें नहीं समझा पाया हूँ अभी तक, लेकिन समय के साथ साथ वो चीज़ें दूर हो जाएगी। लेकिन तब जब लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा जॉब हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो। इस ये जो है ना, बच्चों के जॉब के लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ, कुछ भी, कोई भी सेक्रीफाइस। अगर 24 घंटा भी मुझे पढ़ाना पड़े, पढ़ना पड़े, तो उसके लिए भी मैं तैयार हूँ कि भाई चौबीस चौबीस घंटे उनको पढ़ाएं, उनको रटाएं, उनको जॉब में भेजें। तो देखना है कि हथियार नहीं डालना है, और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पढ़ाई के साथ साथ कमाई के अवसर कैसे बनाएं, इसकी भी मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो चलो अभी कोशिश है और माहौल को देखते हुए ही सब कुछ स्लो है, क्योंकि हेल्पिंग हैंड्स की काफ़ी कमी है। बहुत सारे लोग हैं लेकिन हेल्पिंग हैंड्स नहीं है। एक निराशा का भाव देखा है मैंने ग्रामीण सेक्टर्स में खास करके, तो वो उन सबसे लड़ना है हमें। और विज्ञान की पढ़ाई में जुट जाना है, कभी ब्रेक नहीं लेना है। अगर सफलता चाहिए तो ये मत सोचना कि फ़लाना आएगा तो ही इंस्टीट्यूट में आएँगे, चिलाना आएगा तो हो सकता है कि किसी के साथ कोई घरेलू कोई ज़्यादा ही बड़ी समस्या हो तो वो ना आए, तो उस समय परेशान नहीं होना है। आना है, जो पढ़ना है उसका टेस्ट देना है। टेस्ट का लेवल मैं हाई रखूँगा। टेस्ट का लेवल ये रखूँगा ना कि देखो अभी मैं टेस्ट के पेपर ही लीक कर देता हूँ। ये जो बुक दिखाया ना मैंने, ये वाला बुक, आ, ये किताब जो दिखाया ना, इसी किताब से हमेशा प्रश्न जो है रिपीट हो रहे हैं हमेशा। ये इतनी मोटी किताब है ना, दरअसल अगर इसको मैं कंपाइल करूँ तो मैं इतना इतना में इसको कंपाइल इतना में इत, इतना में इसको कंपाइल कर दूँगा। बाकी क्या रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, एक ही क्वेश्चन है जिसको बार बार रिपीट कर रखा है अलग अलग तरीके से। तो एक बार सबको पढ़ा दिया और बता दिया कि इतने डायमेंशंस में क्वेश्चन घूमेगा, फिर हमारा काम हो जाएगा। तो वहीं से मैं प्रश्न दूँगा और यहीं से सब लोगों का सिलेक्शन बहुत आराम से स्मूथली हो जाएगा। शहर से जो है ना, वो ज़रूरी नहीं कि शहर से हो सिलेक्शन। एक जगह है सहरसा में बनगांव, वहाँ से खूब ज़्यादा सिलेक्शन होता है, खूब सारे आईएएस बनते हैं। एक आईएएस बना, उसने गांव में लाइब्रेरी खोल दी, उस लाइब्रेरी के कारण लोग वहाँ पे आके बैठ के पढ़ने लगे। बीच बीच में कभी कभी छुट्टी में कोई कोई आईएएस आईपीएस आता है अपने गांव में और वो छात्रों को थोड़ा गाइड करता है, चला जाता है, छात्रों को गाइड करता है, चला जाता है। फिर उसने क्या माहौल क्रिएट कर दिया, पूरा इन्वायरमेंट, और उस इन्वायरमेंट क्रिएट करने के कारण जो है वो बहुत आगे है। सुना है कि पहले तो एक करकट का ही था, और करकट वाला था ना, जैसे अभी करकट वाले में मैं हूँ, तो वहाँ पे भीषण गर्मी पड़ती थी, फिर भी बच्चे वहीं पर रहते थे, वहीं पे पढ़ते थे। गर्मी और सर्दी को तो मैं मानता ही नहीं कि गर्मी गर्मी या ठंडी जैसी कोई चीज़ भी होती है, और ना ही वो मुझे मानते हैं। तो चलो सब लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि रेगुलर रहें, हमेशा रहें, रिजल्ट होगा, निराशा भी होगी, ये तो रास्ते का जो है क्या बोलेंगे इसको, वसूल है। कोई भी जो सफ़र होता है ना, उसमें कभी धूप होगा, कभी छाँव होगा, कभी बारिश होगी, कभी मौसम सुहावना आएगा तो कभी मौसम बदलेगा। तो ये सब, इन सबसे न घबराना है न झिझकना है। और मैं हर कदम पे रहूँगा साथ, और कोशिश करूँगा कि मेरे सारे सर्कल्स, मेरे सारे नॉलेज वो भी सब लोगों के साथ रहें, हमेशा जुड़े रहें। तो कभी ब्रेक नहीं लेना है, कंटिन्यू रहना है। इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।